अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube. आज के इस लेक्चर में हम अकाउंटिंग के एक और टॉपिक पे बात करेंगे और टॉपिक का नाम है gross income versus net income. So बहुत सारे बच्चे इस टॉपिक पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि Gross Income और Net Income दोनों में क्या फ़र्क है। तो आज हम इसे डिस्कस करेंगे और उम्मीद करती हूँ कि आपकी जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगी। सो, सबसे पहले हम इन दोनों की अगर डेफिनेशन की बात करें, so gross income is the total amount you earn. ठीक है, अब Gross Income क्या होती है? वो अमाउंट जो आप, टोटल अमाउंट जो कि आप अर्न कर रहे हैं, ठीक है, जो आप कमा रहे हैं। और net income is your actual business profit after all the expenses are taken out. अब अगर हम छोटे लेवल पे बात करें, फॉर एग्जांपल एक जनरल स्टोर है, अगर वो एक सॉफ्ट ड्रिंक बेचता है, ठीक है, अगर वो एक सॉफ्ट ड्रिंक बेचता है जो कि है थर्टी रुपीज़ की, ठीक है, तो जो थर्टी रुपीज़ है वो है उसकी Gross Income, ठीक है। अब इस थर्टी रुपीज़ में से पहले तो वो माइनस करेगा actual price of soft drink, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल सॉफ्ट ड्रिंक जो है वो है ट्वेंटी रुपीज़ की, तो वो ट्वेंटी रुपीज़ उसमें से डिडक्ट करेगा, ठीक है, माइनस करेगा। ये तो हो गई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट। इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट क्या थी एक्चुअल? वो थी बीस रुपये, जो कि इसने तीस में बेची, ठीक है। अब बीस रुपये जब माइनस हो गए तो कितने बच गए इसके पास? दस रुपये बच गए। अब Gross Income क्या थी इसकी? थर्टी रुपीज़। इसने इसमें से माइनस की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है, जो कि थी बीस रुपये की सॉफ्ट ड्रिंक थी जो कि इसने तीस रुपये में बेची। अब इसके पास बच गए दस रुपये। अब दस रुपये में से ये वो तमाम एक्सपेंसेस भी निकालेगा, लाइक अगर इसने अपने जनरल स्टोर में कोई एम्प्लॉय रखा हुआ है जो इसकी हेल्प करता है तो उसके चार्जेस, या फिर दुकान का किराया है तो वो, ठीक है। अगर कोई दुकानदार तीस रुपए की बोतल बेच रहा है और उसको तीस रुपये मिलते हैं तो वो है उसकी Gross Income, ठीक है, यानी कि टोटल अमाउंट जो उसने अर्न की वो है तीस रुपये। अब Net Income क्या हुई? ये दस रुपये में से अगर तमाम एक्सपेंसेस निकाल दिए क्या बचे? पाँच रुपये, ठीक है। तो ये जो पाँच रुपये हैं जिसमें से उसने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट भी निकाल दी, तमाम एक्सपेंसेस भी निकाल दिए, आखिर में क्या बचे? पाँच रुपये। तो ये है इसकी Net Income, ठीक है, यानी कि एक्चुअल अमाउंट जो है जो इसने अर्न की है, मतलब कि इसको बिजनेस से जो प्रॉफिट हुआ है, यानी कि एक तीस रुपये की बोतल से जो इसको प्रॉफिट हुआ है वो है पाँच रुपये, ठीक है। इसी तरह से अगर हम एक बड़े लेवल पे बात करें, लाइक एक कंपनी की बात करें, तो फॉर एग्जांपल एक सोप फैक्ट्री है, ठीक है, जो कि सोप बनाती है। अब एक सोप की जो कीमत है वो अगर देखें तो उसकी है फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। अब इन फिफ्टी रुपीज़ में जब वो बेचती है तो ये फिफ्टी रुपीज़ है इसकी Gross Income, ठीक है। फिफ्टी रुपीज़ में इसने ये बेची, फिफ्टी रुपीज़ इसको मिले, तो ये क्या हुई इसकी Gross Income. अब इसमें से वो रॉ मटेरियल के पैसे, यानी कि कॉस्ट ऑफ जो प्रोडक्ट होगी, रॉ मटेरियल हुआ, उसमें जो अब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट में आ जाते हैं अब जब एक बड़ी फैक्ट्री है उस कॉस्ट में पहले तो रॉ मटेरियल होगा, यानी कि साबुन बनाने के लिए जो भी खाम माल की ज़रूरत होगी वो लिया होगा, फिर ज़ाहिर है मशीन में बनाया होगा तो मशीन के एक्सपेंसेस होंगे, फिर इसके बाद लेबर्स ने बनाया होगा तो लेबर के चार्जेस होंगे, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें क्या आ जाएंगी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में, ठीक है, यानी कि प्रोडक्ट को बनाने में जो एक्सपेंस हुए, ठीक है। तो लाइक फॉर एग्जांपल टेन रुपीज़ थी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट, इसके बाद ये कितने बच गए फोर्टी रुपीज़। अब फोर्टी रुपीज़ में से इसके बाद इसने तमाम बाकी दूसरे एक्सपेंसेस भी निकालने हैं, फॉर एग्जांपल सैलरीज हो गई या फिर फैक्ट्री का किराया हो गया या फैक्ट्री में दूसरे भी लाइक टैक्स हो गए, ठीक है। इस तरह की तमाम एक्सपेंसेस निकाल देने के बाद जो भी एक्सपेंसेस हुए, फॉर एग्जांपल अगर सोप को दुकानों तक पहुंचाने के लिए उसको एक व्हीकल की ज़रूरत थी तो व्हीकल के चार्जेस भी निकले, ठीक है। तो इन तमाम चार्जेस, ऐसे तमाम एक्सपेंसेस को निकालने के बाद अगर इसके पास बच रहे हैं दस रुपये, तो दस रुपये जो है वो है इसका Net Income, ठीक है। तो Gross Income जो कि आप चीज़ बेचते हैं आपको जो पूरे पैसे मिलते हैं वो है Gross Income, ठीक है। और Net Income क्या है, मतलब उस पैसे में से आपने अपने तमाम एक्सपेंसेस यानी कि बिजनेस एक्सपेंसेस आपने तमाम निकाल लिए, पर्सनल एक्सपेंसेस नहीं आएंगे, बिजनेस एक्सपेंसेस, ठीक है। बिजनेस अगर हम बिजनेस की बात कर रहे हैं तो तब बिजनेस एक्सपेंसेस आएंगे, ठीक है। सो बिजनेस एक्सपेंसेस आपने निकाल दिए तो जो पैसे बचे वो है आपका Net Income, ठीक है। सो आई होप कि ये जो Gross Income और Net Income का जो कन्फ्यूजन था वो आपका क्लियर हो चुका होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए चैनल को लाइक करें, इसे subscribe करें और साथ ही अपने classmate एंड फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।